जैसे किसना दोस्तों बी एस सर्माबाद्वाद चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है दोस्तों पितर पक्ष में आपके मन में जिग्यासा रहती है क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए आजकल यूटूब पर अनेकूं बीडियो आपको देखने को मिलेंगे जिन में बताया जाता है क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए पन्तु दोस्तों अगर आप सभी सावसी बीडियों को आप देखेंगे तो किसी में कुछ बताते हैं किसी में कुछ बताते हैं मन ब्रमित हो जाता है पन्तु आप जो बातों का ध्यान रखें केवल सास्तों की अन्सा रखें सास्तों में जिस चीज की मनाई की गई है उस चीज का रखना चाहिए ज़्यादा भ्रमिट होने की आवश्चता नहीं है स्राध पक्ष में अब कहीं पर इतनी सारी लिस्टे मिल जाती हैं जिसमें सब कुछ खाना ही छोड़ दो हाँ जो जरूरी हैं सास्तों में मनाई की गई हैं उन चीजों को ही त्यागना चाहिए जैसे सास्तों की अंसार प्याज लेसुन का प्रयोग नहीं किया जाता तामसी भोजन जो होती हैं तामसी प्रविटी की सबजी होती हैं उनका प्रयोग नहीं किया जाता डालों में मसूर की डाल का प्रयोग नहीं किया जाता साथ में जो हैं मसूर की डाल हो गई प्याज लेसुन हो गया गाजर हो गई बंद गोवी हो गई इन चीजों का प्रयोग नहीं करना चाहिए साथ में बेंगन का भी प्रयोग निशेद माना जाता है क्योocket बेंगन का प्र्योंत आभर दोखत लगा हैं। बेंगन को जो है। ना रीबार को खाते हैं, ना द्वासीं दह्मींगें द स्काते हैं। इसी है प्रकार सीनको सत्त लगा हुआ है। कई जगे पर मिलता है बंदन कई बीडियों का गया है मूली नहीं खानी चाहिए कई में कहते हैं मूली खानी चाहिए यह सब सात्तुपले हैं इनमें दोस्त नहीं होता लोकी है तोरही है तोरही से प्रसंद होते हैं औरट की डाल से प्रसंद होते हैं औरट की दाल का तोरी कब इसिस प्योग किया जाता है लोकी का अभी सास्तों में बढ़नन नहीं है कि लोकी नहीं खानी चाहिए यह केवल आपको सोशल मीडिया पर ही मिलेंगी बागी सास्तों में चीज़े नहीं है में सात्युक भोजन आपको बनाना है तामसी परविती के भोजन का प्रयोग नहीं करना है इन बातों का बिशीष रूप से जान करें हाँ उड़की डाल जो हैं दूसरे की घर की नहीं खानी चाहिए दूसरे की घर की उड़की राल का प्रयोग ना करें बासी भोजन का प्रयोग ना करें और साथ में जो हैं अगर आप झूटे हाथ इस परस कर लेते उस वस्तू का प्रयोग पूजापात में पित्रों में नहीं होता आप श्द्धाबाव से जो भी वस्तू पित्रों के लिए अर्पित काते हैं उसमें आप इक बात का ध्यार लखें कि भगवान की निमित अर्पि पेण्ट alegre कि ईंवराबाना चाहिए लौभ पित्रों को साथ कर रहे हैं वागत तुल्षी का पत्ता या पोदा रख दिया जाए तो पितर बुटी को प्रापट हो जाते हैं इसलि दोस्तों आप पित्रों की महध करें पित्रों कु शाथ टुक हमोजन कराएं तामसी भोजन प्रयोग ना करें मसूर की डाल प्याज लेसुन बंद वोभी गाजर सलगम इन वस्तुम का त्याक करें बाकी और चीजों में इतना नहीं है जो सुद्ध सात्युक भोजन हैं उनको आप अपना सकते हैं बिस्तार से तो इतने सारे बिंजल संसार में होते हैं सभी की एक एक की जनकाई दें तो बहुत ज्यादा बिस्तार हो जाता है। पित्रों का पूर्षिद्ध अब पूजन करें पित्रों को नित्वर्टी सफेद मीठे का भोग अवस्य लगाएं। बैसी पित्रों का सबसी प्रिये भूजन जो होता है वो खीर, पूरी, उड़त की डाल और साथ में जो है जलेवी, मिठ्याई का प्रियोग होता है और मिठ्याई में सफीर मिठ्याई बिसी सूर्शी पित्रों को प्रिये होती है आप लोज प्रिती, अगर कुछ नहीं बनाए केवल सब खीर पूरी बना करके पित्रों का भूग लगा दें सब शियादा पित्रों को प्रिये खीर होती है खीर थे देवता प्रितर प्रसंद हो जाते हैं इस प्रिकास से आप पित्रों की पूजा करें और साथ मी नित्य पृति आप पीपल पर तरपन अवस्ष करें पित्रों का जिसकी भीडियों में अगली डालेंगे और साथ मी पंच गराश जिस दिन आपके घर में स्राद होता है कव्वा, कुत्ता, गाय, अगली पितर इनके नाम से पंच ग्रास पांच पूरी अवस निकाने चाहिए जिसकी विदी भी हम अगली वीडियो में बता रहे हैं दोस्तों अगर आपको किशी पिकार की कुछ संका हो तो कमेंट में लिख देना उसको पर वीडियो बना देंगे वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें आप समी को जैसी किसना